हाय, उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। देखिए, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि राशन कार्ड का ई के वाई सी तो करवा लिए हैं, लेकिन उनको पता नहीं है कि उनका जो ई के वाई सी है वो हुआ है कि नहीं हुआ है। क्योंकि काफ़ी सारे लोगों के मन में ये सवाल है कि पता नहीं हमने तो के वाई सी करवाया, लेकिन पता नहीं वहाँ पे के वाई सी हमारा हुआ कि नहीं हुआ। तो के वाई सी का जो स्थिति है वो हम कैसे चेक कर सकते हैं, इसको लेकर जो है काफ़ी सारे लोगों के जो है मन में सवाल चल रहा है। और जो भी राशन कार्डधारी है उन सभी को पता होनी ही चाहिए कि अगर राशन कार्ड का ई के वाई सी नहीं होता है तो आपका जो नाम है ना राशन कार्ड से विलोपित कर दिया जाएगा, मिटा दिया जाएगा, आपको जो है राशन का बेनिफिट देखने को नहीं मिलेगा। कई बार हमने वीडियो बनाकर आपको जानकारी दिया हुआ है। अब यहाँ पे राशन कार्ड का जो स्थिति है वो चेक करने का जो तरीका है बहुत ही मतलब डिफ़िकल्ट है। आप उसको कैसे चेक कर सकते हैं उसके रिगार्डिंग हम इस वीडियो में बताएंगे, क्योंकि देखेंगे तो सोशल मीडिया पे जो है बहुत सारा इन्फॉर्मेशन जो है गलत यहाँ पे डिलीवर किए जा रहे हैं, जिसमें कुछ अलग बातें बताया जा रहे हैं जिससे कुछ लेना देना नहीं है। ठीक है, तो कैसे चेक करना है इस वीडियो में पूरी इन्फॉर्मेशन के साथ हम बात करने वाले हैं, तो प्लीज़ वीडियो शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखिएगा और वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि आपका जो राशन कार्ड का ई के वाई सी है वो सभी मेंबर का करवाना आवश्यकता है, आवश्यक है। यानी कि जो भी आपके राशन कार्ड में जितने भी फैमिली मेंबर हैं, यानी कि जो भी राशन कार्ड के धारी हैं, जिनमें उन नीचे जितने भी मेंबर हैं उन सभी का जो है ई के वाई सी करना ज़रूरी है। अब यहाँ पे जो है दो बात आपको ध्यान देना है, ई के वाई सी और आधार सीडिंग दोनों अलग अलग चीज़ें हैं। आधार सीडिंग का मतलब क्या होता है कि आपका आधार नंबर केवल लिंक कर दिया गया जिसके माध्यम से बायोमेट्रिक लगाकर कहीं से भी राशन कोई भी फैमिली मेम्बर उठा सकता है। लेकिन ई के वाई सी आपका जो है जीवित होने का प्रमाण है कि आप वाकई में जीवित हैं कि नहीं हैं और आप एक जेन्युइन बंदा है या फिर नहीं है। तो इसके लिए जो है बायोमेट्रिक आपको देना होता है ई के वाई सी के लिए। तो यहाँ पे गलत जो इन्फॉर्मेशन डिलीवर किए जा रहे हैं, मेरा राशन जो एप्लीकेशन है ना वहाँ पे जो आधार सीडिंग स्टेटस है वो चेक करके बताए जा रहे हैं कि अगर आप यहाँ पे यस दिखा रहा है तो इसका मतलब ये है कि आपका जो है राशन कार्ड का ई के वाई सी हो गया है, जो कि गलत इन्फॉर्मेशन है। वहाँ पे अगर आपका ई के वाई सी नहीं हुआ है लेकिन अगर आधार सीड आपका है, आधार लिंक है, तो वहाँ पे यस आपको देखने को मिलेगा। तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपका जो है जो ई के वाई सी है वो कंप्लीट हो गया है, तो वहाँ से बिल्कुल भी आपको पता नहीं चलेगा। इन बातों को ध्यान रखेंगे। अब यहाँ पे मात्र एक सही तरीका क्या है समझिए। देखिए, जब भी आप राशन डीलर के पास जाकर अपना ई के वाई सी करवाते हैं तो उनका जो पॉस मशीन होता है ना, उसमें अगर दोबारा आपका डेटा एंट्री होता है तो वहाँ पे जो है वेरीफाइड देखने को मिलेगा। इसका मतलब ये है कि आपका जो राशन कार्ड का ई के वाई सी है वो कंप्लीट हो गया है। यहाँ पे आप देख रहे होंगे इस तरह से पॉस मशीन आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे देखेंगे अगर आपके नाम के सामने वेरीफाइड देखने को मिल रहा है तो इसका मतलब ये है कि आपका जो के वाई सी है वो कंप्लीट हो गया है। और जिनका यहाँ पे नोट वेरीफाई देखने को मिल रहा है इसका मतलब ये है कि इनका के वाई सी अभी तक नहीं हुआ है, इनको वेरीफाई नहीं किया गया है।
तो एकमात्र तरीका यही है कि जो आपके राशन डीलर हैं उनके पास जो पॉस मशीन है उनके माध्यम से ही अपने राशन कार्ड का जो ई के वाई सी है आप चेक कर सकते हैं। हालांकि वेस्ट बंगाल का ऑनलाइन आपको ऑप्शन मिल जाता है, ऑनलाइन आप चेक कर सकते हैं। तो वेस्ट बंगाल के रिगार्डिंग हम बात नहीं करेंगे, हालांकि उसका लिंक नीचे दे देंगे। आप वेस्ट बंगाल से हैं तो अपना जो केवाईसी का स्टेटस है राशन कार्ड का वो ऑनलाइन ही चेक कर सकते हैं। हिमाचल प्रदेश से भी हैं तो उसका भी लिंक हम दे देंगे, जहां पे केवाईसी की डेटा निकाल सकते हैं कि आपका केवाईसी हुआ है कि नहीं हुआ है। लेकिन बाकी आप बिहार से हैं, अदर किसी भी स्टेट से हैं, तो आपके पास कोई भी ऑनलाइन फैसिलिटी नहीं है जिसके माध्यम से आप अपने राशन कार्ड का जो केवाईसी का स्थिति है आप खुद से चेक कर लें। तो उसके लिए आपको जो है राशन डीलर के पास ही जाना होगा और उनका जो पॉस मशीन है उसके माध्यम से ही आपको चेक करवाना होगा। तो यहाँ पे मेरा मानना ये है कि अगर आपने राशन कार्ड का ई के वाई सी करवा लिया हुआ है, बायोमेट्रिक दे दिया हुआ है, तो आपका ई के वाई सी कंप्लीट है, आपको चेक करवाने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। लेकिन हाँ, जिनको डाउट है, जिनको लगता है कि पता नहीं मेरा हुआ या नहीं हुआ, कहीं और से करवाए हुए हैं, तो अपने राशन डीलर के पास या फिर किसी भी राशन डीलर के पास जाकर अपने आसपास में चेक करवा सकते हैं कि आपका जो केवाईसी है हुआ है कि नहीं हुआ है। अगर वहाँ पे वेरीफाइड देखने को मिलेगा, इसका मतलब ये है कि आपका केवाईसी कंप्लीट हो गया है, और वहाँ पे नोट वेरीफाइड है तो इसका मतलब ये है कि आपका केवाईसी नहीं हुआ है, फिर आपको केवाईसी करवानी होगी। केवाईसी करने का जो लास्ट डेट है तीस सितंबर तक रखे गए हैं, उससे पहले आपको केवाईसी हर हालत में करवा लेना है। वीडियो मैंने सभी इन्फॉर्मेशन जो है सही सही डिलीवर करने की कोशिश किया हुआ है, तो प्लीज़ वीडियो शुरू से अंत तक देखे हैं तो लाइक ज़रूर करिएगा। और अभी तक आपने टेलीग्राम व्हाट्सएप चैनल से हम हमारे साथ ज्वाइन नहीं किए हुए हैं तो नीचे लिंक दिया गया है, जाकर ज्वाइन कर लीजिए, जहाँ पे हर एक प्रकार की नोटिस जो है सेंड की जाती है। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।